जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नवंबर माह 2021 के तीसरे सप्ताह के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए 15 नवंबर से 21 नवंबर तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या होगी, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, क्या कुछ खास इस सप्ताह में आपके लिए होने वाला है, ग्रहों के गोचर के हिसाब से आपकी जो दिनचर्या है उसमें किन तरह के परिवर्तन होने वाले हैं, ये सब कुछ हम जानेंगे इस वीडियो में विस्तार से। तो आगे बढ़ने से पहले छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है और चंद्रमा की स्थिति इन सात दिनों में मीन राशि से गोचर करते हुए वृषभ राशि तक, यानी ये तीन भाव सक्रिय रहेंगे, मीन, मेष और वृषभ, और इसी के अनुसार आपकी दिनचर्या में भी परिवर्तन होंगे। इसके अलावा इस सप्ताह में और भी कई खास परिवर्तन और खास घटनाएं होने वाली हैं। नवंबर के महीने में 16 नवंबर को सूर्य का राशि परिवर्तन होगा और सूर्य मंगल की राशि वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे, केतु के साथ युति करेंगे। उसके बाद 20 नवंबर को गुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन होगा और ये कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। उसके बाद 21 नवंबर को, जो इस सप्ताह का अंतिम दिन है, उस दिन बुध का राशि परिवर्तन होगा और बुध वृश्चिक के राशि में प्रवेश करेंगे, जहां सूर्य और केतु हैं। तो सूर्य के साथ मिलकर ये बुधादित्य योग बनाएंगे, केतु के साथ मिलकर सूर्य ने ग्रहण दोष बनाया हुआ है, तो तीन ग्रह एक साथ रहेंगे। अब यहाँ इस वर्ष का इस महीने में सबसे आखिरी और सबसे लंबा चलने वाला चंद्र ग्रहण भी होने वाला है। चंद्र ग्रहण जो कि 19 नवंबर को होगा। इस दिन कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि है जो बेहद खास मानी जाती है और इस दिन पाँच साढ़े पाँच घंटे तक चलने वाला चंद्र ग्रहण भी होने वाला है, तो उसके भी प्रभाव आपको देखने को मिलेंगे। अब विस्तार से जान लेते हैं किस तरह परिवर्तन होने वाली है आपकी दिनचर्या, आपके करियर, स्वास्थ्य, सभी कुछ चीज़ें। सप्ताह की शुरुआत से चंद्रमा मीन राशि में है जो कि गुरु की राशि है। तुला राशि के लोगों के लिए सप्ताह के नज़र स्वास्थ्य के नज़रिए से देखा जाए तो पहले की अपेक्षा ये ज़्यादा बेहतर सप्ताह रहेगा। हालांकि कुछ चीज़ों पर आपको ध्यान देना होगा और विशेष ध्यान देना होगा। जैसे जब भी समय मिले आप योग करें, व्यायाम करें नियमित रूप से। अगर आप इस चीज़ का इस चीज़ को फॉलो करते हैं तो अपने आप को काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक पाएंगे। रोग भाव के स्वामी गुरु आपके चौथे भाव में बैठे हुए हैं और अब आपके पंचम भाव में चले जाएंगे। चौथे भाव में 20 तारीख तक है, तो वित्तीय स्थिति में सुधार होने के तो अच्छे योग बने हुए हैं, लेकिन साथ में खर्चे के भी योग हैं, यानी पैसा आएगा भी और पैसा जाएगा भी। लेकिन जिन कार्यों को आप पूर्व में करने में असफल हो रहे थे उनमें आपको सफलता मिलेगी।
और इनको सफल करने में खर्चा भी होगा तो खर्चे का योग भी है। ऐसे में थोड़ा सा सावधानी आप ज़रूर रखें। लेकिन जैसे ही गुरु का राशि परिवर्तन होगा पंचम भाव में तो तुला राशि के लोगों के लिए ये बुध गुरु का गोचर बेहद शुभ होने वाला है, क्योंकि पंचम भाव आपके बुद्धि का, व्यापार का, प्रेम का, इन सभी चीज़ों का कारक ग्रह है। तो व्यापार करने वाले लोगों के लिए गुरु के गोचर से बड़ी अच्छी स्थितियाँ निर्मित होने वाले हैं। इस समय आप अपनी घरेलू जिम्मेदारियों को भलीभांति समझेंगे और उन्हें निभाएँगे। किसी कारणवश अगर किसी भी आपके रिश्तेदार, आपके किसी भी दोस्त से, किसी से भी कुछ वाद विवाद की स्थिति हो गई थी तो उन सभी चीज़ों को आप दूर करते हुए दिखाई देंगे। अपने परिवार के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित होंगे। ये सप्ताह निवेश करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और जो पीछे आपने निवेश किया हुआ है, उसके भी रिज़ल्ट आपको इस समय पॉजिटिव ही देखने को मिलेंगे। अगर आप कोई पार्टनरशिप में काम करते हैं तो अपने भागीदारों से आपको थोड़ी सावधानी रखनी है, क्योंकि पार्टनरशिप में आपके जो साझेदार हैं, उनसे किसी तरह का विवाद हो सकता है तो उसमें थोड़ी सावधानी आपको रखनी होगी। लेकिन मौके बहुत मिलेंगे और हर मौक़ों का सही फ़ायदा उठाना आपकी ज़िम्मेदारी है। अगर आपने मौके छोड़े, तब आपको ज़रूर पछतावा हो सकता है। शिक्षा का जो भाव है, शिक्षा के दृष्टिकोण से आपका पंचम भाव शिक्षा का है। आपकी जो शनि है, वो चौथे भाव में है, मकर राशि में गुरु के साथ, लेकिन बीस को गुरु शिक्षा के भाव में आ जाएँगे। जो जातक किसी स्कूल कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते थे या आप बाहर कहीं विदेश में स्कूल कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते थे और काफ़ी प्रयास कर रहे हैं, जो प्रयास कर रहे हैं, उनको इस सप्ताह में अपने प्रयासों का फल मिल सकता है। कुछ अधूरे दस्तावेज़ भी आपके यहाँ काम आ सकते हैं, कुछ अधूरे जो कार्य पड़े हुए थे वो भी आपके काम आ सकते हैं। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें होंगी जो इस सप्ताह को आपके लिए बड़ा खास बना रही हैं। अब सूर्य देखिए वृश्चिक राशि में जाएँगे। वृश्चिक राशि में सूर्य आपके द्वितीय भाव में है, केतु के साथ धन भाव में बैठे हुए हैं। यहाँ बुधादित्य योग भी निर्मित होगा, लेकिन जो 21 तारीख से होगा। और 20 19 नवंबर को मध्य सप्ताह में इस सदी का सबसे लंबा चलने वाला ग्रहण भी है, चंद्र ग्रहण, जो वृषभ राशि में है। वृषभ राशि शुक्र की ही राशि है और वृषभ राशि में तुला राशि के लोगों के लिए ये चंद्र ग्रहण शुभ होने वाला है, क्योंकि आपके लिए इस चंद्र ग्रहण से सुख सुविधाओं में वृद्धि होने का योग बनेगा। कुछ ऐसी खरीदारी करने का योग बनेगा, वाहन खरीदना चाहते थे, टू व्हीलर हो, फोर व्हीलर हो, तो उन चीज़ों में आपको स्थितियाँ अच्छी रहेंगी। लोन के लिए आपने कहीं अप्लाई किया हुआ था तो लोन आपको मिल सकता है बड़ी ही आसानी से। इन चीज़ों के लिए आप प्रयास करते हैं तो उनके लिए ये ग्रहण बहुत अच्छा है। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों को दूर करने के लिए कार्तिक पूर्णिमा का दिन, कार्तिक माह जो होता है ये भगवान विष्णु को समर्पित होता है और जो पूर्णिमा तिथि होती है उस दिन माँ लक्ष्मी की भी उपासना की जाती है। और इस दिन ग्रहण है तो इस दिन अगर आप कुछ उपाय करते हैं तो वो बहुत ही जल्दी रिजल्ट देने वाले साबित होंगे। और ग्रहण के दौरान अपने इष्ट मंत्र का जप करना, अपने गुरु मंत्र का जप करना, कुछ दान पुण्य करना, ये बहुत ही उत्तम माना जाता है। तो इस दिन इन कार्य को आप ज़रूर करें। अब प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन की दृष्टि से अगर हम इस सप्ताह को देखें तो पंचम भाव में गुरु की उपस्थिति विवाह के योग बना रही है, प्रेम विवाह के योग भी बना रही है, विवाह के प्रस्ताव आएंगे, विवाह की बाधाएं अब आपकी खत्म होने वाली हैं। आपके बच्चे का विवाह है, आपके भाई बहनों का है या आपका खुद का है, तो वो बाधाएं अब तुला राशि के जातकों की खत्म होने वाली हैं। गुरु का प्रभाव पंचम भाव में बेहद शुभ रिजल्ट देगा। द्वितीय भाव में गुरु सूर्य और बुध की युति व्यापारियों के लिए बहुत अच्छी रहेगी। और ये जो वर्ष है उसका अंतिम जो प्रहर चल रहा है ये आपके लिए खुशियां की दस्तक देने वाला साबित होगा। स्टूडेंट्स के लिए भी उनके एडमिशन के लिए अच्छा है। अगर आप वाकई में आप अच्छी रिजल्ट पाना चाहते हैं तो अपनी मेहनत को बस आप कड़ा कर दीजिए, क्योंकि आपकी की गई मेहनत आपको अच्छे लाभ ज़रूर देकर जाने वाली है। उपाय के तौर पर आप इस सप्ताह में गुड़ का दान कर सकते हैं जो सूर्य को मजबूत करेगा, क्योंकि धन भाव में सूर्य बैठेंगे, सूर्य का मजबूत होना धन लाभ लेकर आएगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।